हम चाहे कितने भी संकट में हो, हमारी मुश्किल और मुसीबत चाहे कितने भी बड़ी हो, फिर भी हम लाखों क्रोडों लोगों से अच्छी हालत में होते हैं। अगर हम ये बात समझ जाएं, तो हमारी परिशानी दूर करने के लिए ये समझ काफी है। अगर आप सत्तर या असी साल के हो, तो सोचो, आप उन लाखों लोगों से अच्छे हैं, जो इस उमर तक नहीं पहुंच सके। हॉस्पिटल में जाकर देखो, मरीजों की हालत देखकर आप अपने आपको तंद्रुस्त महसूस करोगे। मंदिर गुर्दवारे में जाओ, तो देखोगे, जिन चीजों के लिए लोग प्रार्थना कर रहे हैं, वो सबी चीजें पहले से ही आपके पास हैं। अगर आप पोते-पोतियों की उमर में हैं, और आपके माता-पिता आपके साथ हैं, तो सोचो आप कितने किस्मत वाले हैं, क्योंके कई लोग बच्पन में ही अपने माता-पिता को खो देते हैं, और वो यतीम खाने में पलते हैं। आपका शिकवा है ना, कि आपका अपना घर नहीं है, पर आपके सर पर चट तो है, हमारे देश में लाखों करोडों लोग ऐसे हैं, जो फुटपात पर सोते हैं, अगर हम इन सभी चीजों के लिए शुकराना करना सीख लें, तो हमारे पास ऐसे हजारों चीज़ें हैं, जिन क लिए शुकराना करने की जरूरत पड़ेगी, अपने आसपास ध्यान से देखो, लोग कितनी सख्त, मुश्किल और नीरस जिन्दगी जी रहे हैं, हम शुकरिया करने की कमी के कारण ही उदास और मायूर्स होते हैं, अगर हम धन्यवाद और शुकराना करने की आदत डालने, तो हमारी जिन्दगी आसान हो जाएगी, कुदरत ने हमें जो दिया है, अगर हम उसकी सूची बनाएं, तो हम कभी निराश नहीं होंगे, अपने आप हमारे दिल में शुकराने की भावना जाग उठेगी, अगर आप मेरी बातों से सहमत हैं, तो इस वीडियो को आगे शेय काईपरी.